नमस्कार, आप देख रहे हैं india tv samvaad, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी। ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है और कई राजनीतिक और गैर राजनीतिक लोगों का मानना यह है कि ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा के साथ साथ देश में राम राज्य की स्थापना हो जाएगी। अब देश की दिशा और दशा क्या होगी ये तो भविष्य बताएगा, लेकिन हाँ इतना जरूर है कि 2024 को लेकर लगातार BJP के नेताओं का यह कहना है कि ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा के साथ साथ विरोधियों का समीकरण भी डगमगा जाएगा। अब 2024 में राम जी करेंगे किसका बेड़ा पार, आज हम करेंगे चर्चा। तीन बेहद विशिष्ट मेहमान हमारे साथ india tv samvaad मंच पर मौजूद हैं। हमारे साथ कांग्रेस पार्टी की ओर से akhilesh pratap singh जी मौजूद हैं, बहुत स्वागत आपका। भारतीय जनता पार्टी की ओर से rakesh tripathi जी हमारे साथ, बहुत स्वागत आपका भी। और समाजवादी पार्टी की ओर से rajpal kashyap जी हैं। चर्चा की शुरुआत करते हुए अखिलेश जी, मैं आ, एक तस्वीर देख रही थी सोशल मीडिया पर और वो तस्वीर बड़ी अच्छी लग रही थी। आप थे, आपके साथ दीपेंद्र हुड्डा जी थे, सुप्रिया श्रीनेत थे और आप लोग राम के नाम के साथ साथ सरयू में स्नान और उसके बाद हनुमानगढ़ी के दर्शन करने भी पहुंचे। लोगों ने पूछा कि क्या ram mandir भी जा रहे हैं? जा रहे हैं अखिलेश जी?
गए थे ram mandir गए थे, गए थे।
भव्य राम मंदिर जहां राम जी की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है, क्या जा रहे हैं?
आपने चूंकि कार्यक्रम में भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम राम से शुरू कर दिया, अच्छी बात है। आप मंदिर गई जो बन रहा है,
जी,
आप कहीं क्या पूरा निर्मित हो चुका है?
बस प्राण प्रतिष्ठा के लिए तैयार है।
प्राण प्रतिष्ठा क्या अर्धनिर्मित मंदिर में होता है?
जितने शास्त्र सम्मत गुरुजनों से बातचीत हुई है वो तो ये कह रहे हैं कि जब राम जी रामेश्वरम में शिवलिंग की पूजा कर रहे थे तब तो शिखर वहां भी नहीं बना था, लेकिन मंदिर प्रतिष्ठित था।
हम्म। देखिए, आप, आप जो है कुतर्क कर रही हैं, आप कुतर्क कर रही हैं। जो मंदिर होता है, हाँ कुतर्क कर रही हैं आप।
जी मैं सत्य बोल रही हूँ। अब राम जी, राम जी, राम जी ने जब शिवलिंग, नहीं नहीं आप चलिए बात पूरी कर ले, आप बात पूरी कर ले।
गल, या तो आप सुने, या तो आप सुने, या तो आप सुने, या अपनी आप भाषण दे लें। आपने जो प्रश्न किया, प्लीज प्लीज सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए।
आपने जब कहा कुतर्क तो ये बात मुझे पसंद नहीं आई अखिलेश जी। ये तर्क है, आपको कुतर्क लग सकता है, लेकिन ये रामचरितमानस में लिखा है जो मैंने आपके सामने कह दिया।
ये, ये मुझे रामचरितमानस ना बताएं।
जी
उन्होंने जैसे कोई जाता है किसी कृत्य के लिए तो अपने सफलता के लिए पूजा अर्चना करता है। वहां पे उन्होंने किया था, लिंग थाप के रेत से किया था। लेकिन जब किसी मंदिर में, आप घर में भी पूजा करते हैं तो गौरी गणेश बनाया तक नहीं जाता है, बुलाया तक नहीं देवताओं को। पृथ्वी लोके आर्यावर्ते भूखंडे भारत खंडे अयोध्या क्षेत्रे अमुक ग्रामे अमुक समय, पूरा एड्रेस बताया जाता है ब्रह्मांड का। और फलाने मोहल्ले में, फलाने के घर में, फलाने जजमान की आप आवें। वो गौरी गणेश जो है किसका बनता है? गाय के गोबर से बनता है। और फिर जब हो जाता है, जब समापन होता है, पता नहीं आपको पता होगा कि नहीं पता होगा, लेकिन जब समापन होता है तो उसके बाद लक्ष्मी गणेश को छोड़ करके सारे देवताओं को जब आह्वान कर लिया जाता है तो उस प्रोग्राम के बाद में बाकी देवताओं को यथा यथा स्थान पंडित जी जो होते हैं वो कर देते हैं। तो ये इसकी तुलना आप मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा से करें, ये उचित नहीं है। अपने ज्ञान इतना ही आदमी तुलना करता है, हम आपका दोष इसमें नहीं देंगे, क्योंकि जो व्हाट्सएप आता है उसी के हिसाब से आपको अपना ज्ञान बताना है।
अखिलेश जी, फिर तो स्वास्थ्य वाचन भी होता है।
प्लीज प्लीज प्लीज, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
नहीं, आप इसे पर्सनल ले गए हैं तो इसलिए मैं अखिलेश जी, स्वास्थ्य वाचन भी होता है।
नहीं नहीं, आपने चूंकि तर्क कहा,
स्वस्ति न इंद्रो वृद्धश्रवाः, स्वस्ति न पूषा विश्ववेदाः, स्वस्ति नस्तारिष्टो अरिष्टनेमि, स्वस्ति न बृहस्पति ददातु। मैं ईश्वर की वंदना करते हुए, बृहस्पति भगवान की वंदना करते हुए अब आपसे निवेदन करूंगी, कृपया पर्सनल ना होइएगा।
ये अच्छी बात है, अच्छी बात है, लेकिन जो आपने तर्क दिया था, जब मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा होता है तो उसका विधि विधान है, और हम राजनीतिक लोग ही यदि हर चीज के ज्ञानी हो जाएंगे तो धर्म क्षेत्र का काम धर्म क्षेत्र वालों को लिए छोड़ देना चाहिए। आप करते क्या जल्दी थी, या तो आप अभी तक कंप्लीट कर लेते, या जब कंप्लीट हो दो चार महीने में तब करते, आपको रोका किसने था? और
अर्धनिर्मित भवन में राम जी की प्राण प्रतिष्ठा की जा रही है, BJP पर आरोप है और ये आरोप शुद्ध पॉलिटिकल है। राकेश त्रिपाठी जी, ये राजनीतिक आरोप है कि आपने मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम को 2024 के चुनाव में कैंडिडेट बनाकर उतार दिया है।
देखिए, अभी अखिलेश जी जब पूरी अनुष्ठान की विधि बताने लगे तो भ्रम होने लगा था कि क्यों कांग्रेस के कोई प्रवक्ता आए हैं या शायद कोई पुजारी पंडित आ गए हैं। अच्छा लगा कि कांग्रेस के लोगों को अनुष्ठान की विधि के मालूम बारे में मालूम है। अब मैं ऐतिहासिक कुछ तथ्य बता रहा हूं, ऐतिहासिक तथ्य। अब ऐतिहासिक तथ्य, अरे भाई एक ही प्रवक्ता बोलेगा, एक ही प्रवक्ता बोलेगा, कई प्रवक्ता नहीं बोलेंगे, कई प्रवक्ता नहीं बोलेंगे, एक ही प्रवक्ता बोलेगा। मैं दो, दो, दो उदाहरण में दूंगा, मैं दो उदाहरण इतिहास से निकाल करके दे रहा हूं। ईश्वर, ईश्वर के अतिरिक्त इस चराचर जगत में कुछ भी पूर्ण नहीं है। इस भौतिक जगत में जो कुछ भी है वो अपूर्ण है। मैं इतिहास से उदाहरण दे रहा हूं। 1951 में जब सोमनाथ के मंदिर का पुनरुद्धार हुआ तब भी भवन पूरा निर्मित नहीं था। जब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने उसकी प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में गए थे, तब भी जवाहरलाल नेहरू ने मना किया था कि वहां जाना नहीं चाहिए, लेकिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी गए, सरदार वल्लभ भाई पटेल गए और प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम हुआ था। मैं एक उदाहरण दूसरा देकर के बताता हूं। सच यह है कि देश का संविधान जो लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को, क्या संविधान पूर्ण था? और अगर संविधान पूर्ण था तो 100 से ज्यादा संविधान के संशोधन क्यों हो गए? और अगर संविधान का संशोधन करना आवश्यक था, पूर्ण नहीं था, तो क्या संविधान अंगीकार नहीं किया जाना चाहिए था? ये कांग्रेसियों की चलती इसी प्रकार के कुतर्क करते तो संविधान ही पूर्ण हमको लागू नहीं होने पाया होता। सच यह है कि ईश्वर की सत्ता के अतिरिक्त कुछ भी पूर्ण नहीं होता है, इस बात को आप स्वीकार नहीं करना चाहते। हमेशा उसमें परिवर्तन की, परिष्कार की, विस्तार की गुंजाइश हमेशा बनी रहती है। लेकिन ये तरह तरह के भ्रम फैलाएंगे, तरह तरह की दुविधा उत्पन्न करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि इन्हें लगता है कि आज पूरा देश राममय हो गया है और राममय होने के कारण कहीं इसको भारतीय जनता पार्टी कहीं राजनीतिक लाभ न पा जाए, तो कांग्रेस की उत्तर प्रदेश की इकाई ने भी रपट पड़े तो हर हर गंगे किया है।
ठीक,
ये गए थे सरयू में डुबकी लगाने कि कुछ पाप शायद कम हो जाए, लेकिन मल्लिकार्जुन खड़गे को, सोनिया गांधी जी को, ये अपने नेता प्रतिपक्ष अधीर रंजन चौधरी जी को समझाने में विफल रहे, rahul gandhi को समझाने में विफल रहे। अगर ये परिष्कार किए होते, इन्होंने तिरस्कार करने की बजाय ये निमंत्रण स्वीकार किया होता, तो शायद सुबह का भूला शाम को घर लौटा था, तो हिंदू मान्यताओं में उसको हम भूला नहीं कहते, लेकिन
ठीक, ठीक है,
इनका
उन्होंने वो अवसर गंवा दिया है, वो अवसर गंवा दिया है।
बात ठीक है, ठीक है। बात क्योंकि दुविधा की हुई अखिलेश जी, मैं अब वापस आपके पास आ रही हूं।
मीनाक्षी जी, मीनाक्षी जी, अगर आप मुझे समय दे तो मैं, मैं एक इन्होंने देश को गुमराह किया दो बातों में, कहिए तो इनका स्पष्ट
नहीं, आप बोल लें, उसके बाद फिर मौका दीजिएगा कि आपके सहयोगी सपा पार्टी भी बोल ले।
नहीं, इनको, इनको, इन्होंने, हाँ तो देखिए बात सही जानी चाहिए।
जी,
इन्होंने सोमनाथ मंदिर का जिक्र किया, व्हाट्सअप आया होगा, वो हमारा ज्योतिर्लिंग है, सुन लीजिए, वो स्थापित किसी ने या प्राण प्रतिष्ठा कोई उसका नहीं कर सकता है, वो स्वयं, अरे सुन तो लीजिए, सुनिए, अरे सुन, नहीं नहीं नहीं, वहां जो, अरे बीच में नहीं, बीच में नहीं, बीच में नहीं, बीच
नहीं, शिवलिंग की प्राण प्रतिष्ठा नहीं होती क्या? नहीं, शिवलिंग की प्राण प्रतिष्ठा नहीं होती क्या? आप ये कह रहे हैं शिवलिंग की प्राण प्रतिष्ठा नहीं होती, हम तो समझे थे कि आप पुजारी आज अनुष्ठान बता रहे हैं, ये अनुष्ठान भूल गए क्या?
एक एक करके,
शिवलिंग की प्राण प्रतिष्ठा नहीं होती है।
में नहीं, बीच में नहीं,
अरे देश देख रहा है, सुन रहा है भाई,
एक एक करके
चीखने
शिवलिंग की
राकेश जी, एक एक करके,
से नहीं, चीखने से नहीं, चीखो मत, चीखो नहीं भैया,
प्राण प्रतिष्ठा नहीं होती, शिवलिंग के प्राण नहीं होते, शिवलिंग के प्राण नहीं होते।
ठीक है,
अजब स्थिति है भाई, ये कांग्रेसी इतना धर्म कर्म से दूर हो गए।
चीखो नहीं, चीखो, अरे भाई इस तरह से बहस नहीं होगी।
ठीक है, ठीक है, अखिलेश जी, अखिलेश जी बात पूरी कर ले,
पहले ज्ञान ले लो, जहां से मिले ले लो।
अरे दीजिए ना राहुल जी को ज्ञान।
ज्योतिर्लिंगों की, हमारे जो बारह ज्योतिर्लिंग है उसकी प्राण प्रतिष्ठा कभी नहीं है, स्वयं वहां शिव विराजमान है।
एक एक करके राकेश जी।
ये पहली बात जान लो, समझे? और मंदिरों की बात नहीं हो रही है। शास्त्र पढ़ लो और या शास्त्र जानने वालों के साथ थोड़ा ज्ञान ले लो। उसका पुनरुद्धार हुआ था, तो पहली बात ये जान लो, वहाँ प्राण
मैं, मैं इसे
एक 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 करके, एक एक
प्रतिष्ठा नहीं हुआ था। सुन लीजिए, वहाँ
अब संकट
करके
वहाँ वहाँ जब से सृष्टि है, प्लीज प्लीज सुनिए, बीच में
ये है ना, अब संकट ये है कि इतिहास आप ही सिखाएंगे ना, इतिहास आप ही सिखाएंगे ना।
दे, देखिए देखिए
अरे अरे जवाहरलाल
नहीं बोलता हूं,
राकेश जी एक एक करके, एक एक करके, ठीक है
नेहरू जी अगर गए होते तो शायद उनको जानकारी होती, नेहरू जी गए नहीं वहां।
नहीं करता। मैंने आपसे पहले कहा था, मैंने आपसे पहले कहा था, मैं मैं हुज्जत नहीं करता।
राकेश जी एक एक करके बात होगी। अखिलेश जी
जो सत्य है वो सत्य है।
एक एक करके बात करेंगे।
अगर तथ्य के साथ बात रख सकते तो रखो। यहां अफवाह फैलाने की
अरे तथ्य, तथ्य की
राकेश
बात नहीं है। जब
जानकारी आपको
जी देखिए फिर
मौका है तो
हो तब तो तथ्य रखेंगे।
फिर
बोलो, जब मौका है तो बोलो।
अगर नेहरू जी गए होते तो तथ्य मालूम होता आपको,
नेहरू जी का भी जवाब दे रहा
ठीक है, मैं
नेहरू जी गए
हूं,
मैं मैं समाजवादी
होते तो तथ्य मालूम होता।
नेहरू जी का भी जवाब दे रहा हूं।
पार्टी के पास आ रही हूं, मैं समाजवादी पार्टी के पास आ रही हूं।
इनके सुनिए सुनिए, एक मिनट एक मिनट, नहीं, झूठ का पर्दाफाश होना चाहिए। नेहरू जी की बात करते हैं, इनके जो साहब हैं उन्होंने कहा था कि पहले झूठ बोला था कि पटेल जी की फ्यूनरल में नहीं गए थे, न किसी को जाने दिया था, झूठ के सरगना। जब वीडियो आ गया, सब कुछ आ गया कि पूरी कैबिनेट साथ गए थे, चुप हो गए। नेहरू जी के सारे करस्पॉन्डेंट हैं। नेहरू जी ने लिखा कि आप राष्ट्रपति के हैसियत से मत जाइए, व्यक्तिगत हैसियत से जाइए। वो गए, दोनों लोगों का सा, सारा पत्राचार है।
अरे नेहरू गए क्या? नेहरू जी गए क्या?
अरे सुन, नेहरू से बड़ा
प्रधानमंत्री नेहरू गए क्या?
ठीक है, मुझे ये लग रहा है ये डिबेट केवल BJP और कांग्रेस के बीच में होकर ना रह जाए।
राम भक्त कौन हो गया यार? छोड़ो छोड़ो, दिखा। और सुनिए, एक सेकंड, एक
अखिलेश जी देखिए, बात तो ऐसे पूरी नहीं होगी। एक और पार्टी के प्रवक्ता हमारे साथ मौजूद है, मंच पर है। rajpal kashyap जी, आपने दोनों को सुन लिया, BJP क्लियर है ram mandir को लेकर, अखिलेश प्रताप को भी आपने सुन लिया, लेकिन क्यों ऐसा लग रहा है कि दुविधा में इस वक्त समाजवादी पार्टी है? पहले akhilesh yadav जी कहते हैं कि निमंत्रण पत्र आया नहीं, फिर निमंत्रण पत्र आया भी तो उन्होंने कहा कि बहुत सारी मंगल कामनाएं, लेकिन हम 22 तारीख को नहीं आ रहे हैं, बाद में आएंगे। ये दुविधा किस बात की है?
हमें नहीं, हमें दुविधा नहीं है। हमें लोकतंत्र की मंदिर की चिंता है, बाबा साहब अंबेडकर के संविधान की चिंता है, जिसकी शपथ लेके राजनेता लोग शपथ लेके मंत्री और मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री बनते हैं। जो वादे किए थे, किसान की आय दुगुनी करने का वादा किया था, ये घोषणा पत्र है इनका, किसान आय दुगुनी करने का वादा किया था, किसान की आय आधी कर दी इनके खेतों में सांडों ने। उस पर चर्चा होगी क्या? क्या किसान आय दुगुनी करने की बात की थी? किसान आय दुगुनी और कहा था, घोषणा पत्र में लिखा था सिंचाई मुफ्त करेंगे। क्या बिजली की सिंचाई मुफ्त हो गई? इनसे पूछिए, क्या आपने कहा था जब माननीय akhilesh yadav जी ने कहा हम 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे, तो इन्होंने कहा हम बिजली का बिल माफ करेंगे और हाफ करेंगे। क्या हाफ हुआ या माफ हुआ किसी का? नहीं, बताओ, माफ हुआ हो तो। आप, आपने कहा था 2 करोड़ प्रत्येक वर्ष नौकरी देंगे, जो देश के प्रधानमंत्री हैं उन्होंने कहा था। क्या 2 करोड़ नौकरियां मिली है? बताओ, नहीं मिली।
आप बताओ, क्या सेना में सेना सेना में जो अग्निवीर अग्निवीर भर्ती कर रहे हैं, जो गांव गरीब किसान का बेटा, मजदूर का बेटा सेना में भर्ती हो जाता था, पिछड़े दलित आदिवासी अल्पसंख्यक का बेटा भर्ती हो जाता था, उसका सोलह थोड़ा सा सोशल स्टेटस गांव में बढ़ जाता था, उसको भी खत्म करने की साजिश इन्होंने अग्निवीर योजना ले आके की है। आप क्या बात करते हो?
राजपाल जी, आपकी बात में दम तो है, इस पर BJP को जवाब देना होगा।
नहीं, ये ये बताए ना, ये इनका पूरा काला चिट्ठा रखा है जो इन्होंने घोषणा की।
ठीक है राजपाल जी, राजपाल जी, आपके तमाम आरोपों का जवाब तो राकेश त्रिपाठी जी देंगे, लेकिन मैं पुनः आपसे पूछ रही हूँ।
नहीं नहीं, अरे मैं तो इतनी देर से चुप, आप बताइए ना, आपको कोई अस्पताल दिखाई पड़ा लखनऊ में प्रधानमंत्री जी ने बनवाया हो?
नहीं नहीं, सुनिए ना, सुनिए तो सर, सवाल तो सुन लीजिए। अरे मैं आपसे सवाल तो पूछ लूं, मैं आपसे सवाल तो पूछ लूं।
बताओ ना, इलाज कहाँ कराने जाएंगे? इलाज कहाँ कराने जाएंगे?
राजपाल जी, राजपाल जी, देखिए राम जी के नाम के साथ बातचीत की शुरुआत हुई है तो इतना निवेदन तो मैं कर सकती हूँ कि विचलित नहीं होना है, विचलित नहीं होना है, सवाल तो पूरा सुनना है।
आपके स्टूडियो में आएंगे या किसी के दरवाजे जाएंगे? अस्पताल में जाएंगे ना। इलाज कहाँ होगा? इलाज कहाँ होगा बताओ ना। खेत की मेड़ पे झगड़ा होगा तो हंड्रेड नंबर जाती है माननीय अखिलेश यादव जी की।
अरे राजपाल जी, राजपाल जी सवाल तो आने दीजिए।
नहीं, स्टूडियो में इलाज होगा क्या? आप धर्म का काम हमारे शंकराचार्य देख लेंगे, धर्म का काम शंकराचार्य देख लेंगे।
सर ये तो शंकराचार्य जी ने भी शुभकामनाएं भेज दी है।
ये काम हमारा नहीं है, आपका नहीं है जी।
अरे राजपाल जी, मंच थोड़ी ना है यहाँ पे जो
नहीं नहीं, इनका काम
अरे आप आप
भाषण देना आपने शुरू कर दिया।
इनका काम तो केवल
नहीं, धर्म का
मैं आपसे सवाल
जालीदार टोपी लगा
काम
पूछ रही हूँ।
करके इफ्तारी
शंकराचार्य देख
एक मिनट राकेश जी,
खाना है।
लेंगे, अब वो बता रहे
राकेश जी
धर्म का काम तो
हैं।
एक मिनट,
शंकराचार्य देखेंगे,
इसलिए
एक मिनट।
ये जालीदार टोपी लगाकर केवल इफ्तारी खाएंगे, ये केवल इफ्तारी खाने का काम करेंगे, रोजा
अरे बेरोजगारी बताओ ना, अरे बेरोजगारी बताओ
राकेश
नहीं रखेंगे,
ना,
जी, राकेश जी,
इफ्तारी खाएंगे केवल।
आरक्षण क्यों नहीं जाति जनगणना कराते हो?
राकेश जी, अपनी बारी पर आप ही बोलिएगा। राजपाल जी, राजपाल जी, आपने बात की किसानों की, राजपाल जी आपने बात की किसानों की, आपने बात की अस्पतालों की,
अगर अगर जाति जनगणना क्यों नहीं, जाति जनगणना कौन कराएगा? जाति जनगणना कौन कराएगा? पीडीए की बात कौन करेगा?
अब सवाल पूछे, जवाब सुनिए।
आपने बात की नौकरी की।
और
अरे रुकिए ना, रुकिए
नहीं मीनाक्षी जी, सवाल पूछे, जवाब सुनिए,
नहीं
ना राकेश जी, एक मिनट रुकिए।
जवाब सुने।
नहीं, हाँ
राजपाल जी विचलित मत होइए, ये मंच आपका है बोलने के लिए, लेकिन सवाल सुनना आपको पड़ेगा।
हाँ सुनेंगे हम सवाल, देंगे जवाब।
उतनी आदत तो रखिए, माना कि आप सरकार में नहीं है, लेकिन इतनी आदत तो रखिए कि सवाल सुने। राजपाल जी, राजपाल जी, आपने किसानों की बात की, आपने शिक्षा की बात की, आपने अस्पतालों की बात की, मैंने मानी सारी बात, इस पर जवाब देंगे rakesh tripathi जी।
हाँ हाँ,
लेकिन क्या इसी वजह से ram mandir के प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में नहीं जा रहे अखिलेश जी?
क्या ram mandir क्या 22 के बाद भगवान जी चले जाएंगे वहां से?
अरे 22 को क्यों नहीं जा रहे, मैं तो आपसे ये पूछ रही हूं।
नहीं बताओ ना, बाईस बाईस के बाद में क्या BJP वाले जाएंगे तभी भगवान? अरे हम उस खानदान में पैदा हुए जहां भगवान निषाद राज पैदा हुए, जहां के राजा थे, और केवट ने पार उतारा।
तो अब तक क्यों नहीं गए? अब तक क्यों नहीं गए राजपाल जी? अब तक क्यों नहीं गए?
इनसे ज्यादा राम, इनसे ज्यादा राम भक्त हम लोग हैं। उन निषादों का जब उद्धार नहीं इन्होंने किया, कश्यप निषाद भिन्न धीमर मल्ला कहार गोड़िया माझी मझवार रैकवार तुरहा राजभर, इनका आरक्षण इन्होंने खत्म कर दिया जो
आप बोल दीजिए ना, जवाब नहीं है आपके पास। ठीक है राकेश जी, अब जवाब दें। आरोपों की झड़ी, आरोपों की झड़ी लग गई आप पर, अब आप जवाब दें।
अब आप सुनिए, अच्छा ठीक, अब सवाल पूछिए, अब जवाब सुनिए भाई, भाषण मत करिए।
माननीय अखिलेश यादव जी ने दिया था। जब निषादों का हक छीन लिया, आरक्षण छीन लिया, केवट मल्लाह का छीन लिया, तब आप क्या बात करते हो?
अरे भाषण मत करिए भाई, ये जवाब सुनिए आप, अब भाषण मत करिए। ठीक है, मंच लगाइए, मेहनत करिए, जनता जुटाइए, भाषण करके india TV के मंच का
नहीं, भगवान राम पे
राजपाल जी
उपयोग
चर्चा करने के
ठीक है,
मत करिए।
लिए
थोड़ा सा गरिमा रखिए।
आप सवाल,
शंकराचार्य लोग हैं।
अरे
अरे भाई,
ये शंकराचार्य नहीं ना ये शंकराचार्य है ना ये ना मैं।
आप सब एक ही यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए हैं। अरे सुनिए ना, मुझे नहीं पता यहाँ पे दर्शकों को कितनी जानकारी होगी, लेकिन ये दोनों आज अलग अलग पार्टी से एक दूसरे के ऊपर आरोप लगा रहे हैं।
आप दर्शकों को सबसे ज्यादा जानकारी है, दर्शकों को हमसे आपसे ज्यादा जानकारी दर्शकों को है।
दोनों एक ही कॉलेज के पढ़े हुए हैं, एक ही साथ छात्र राजनीति में लगे हुए हैं।
अच्छा अब, अब जवाब देखिए, इस
आज माना कि अलग अलग पार्टी में हैं, एक दूसरे का इतना सम्मान करते हुए एक दूसरे पर मत बोले, अपनी अपनी बारी पर बोले।
अब देखिए मीनाक्षी, हाँ, मीनाक्षी जिन्होंने सवाल पूछे हैं, मैं एक एक करके सवाल का जवाब दूंगा।
नहीं नहीं, मैं मेरे सवाल कहाँ पूरे हुए?
इन्होंने इन, आप सुनिए, अरे सुनिए भाई, अब कितने पूछेंगे सवाल?
मेरे सवाल कहाँ पूरे हुए? आप तब से बोल ही रहे।
अरे पूछते रहिएगा, अभी लंबे समय तक विपक्ष में रहेंगे, पूछते रहिए।
अरे सरकार का काम है बोलना कम, काम करना ज्यादा।
अरे भाई अभी लंबे समय तक विपक्ष में रहेंगे, लंबे समय तक विपक्ष में रहेंगे, सवाल पूछते रहिए, अवसर और मिलेगा अभी आपको सवाल पूछने का।
आप बोल ज्यादा रहे हो, काम कम कर रहे हो। केवल बोल रहे हो, काम नहीं कर रहे हो। केवल BJP बोल रही है, काम कुछ नहीं कर रही।
परेशान मत होइए भाई, परेशान। अच्छा भाई हल्ला करना है, अच्छा शाउटिंग मैच करना है, करिए, चिल्लाइए चिल्लाइए, हल्ला बोल तो आपका नारा है।
एक अस्पताल बता दो, अरे लखनऊ बता दो ना, अरे एक अस्पताल बता दो ना, अरे एक अस्पताल बता दो ना, कहाँ बना जहाँ इलाज हो सकता।
अरे भाई हल्ला, आप सुन लीजिए, अच्छा बता रहा हूं, बता रहा हूं, अरे बता रहा हूं, सुनेंगे तो।
आपके घर में इलाज होगा क्या?
ये तो,
आपके घर में इलाज होगा?
राज
ये चीखम चिल्ली
बताओ ना,
राजपाल जी,
ऐसे कैसे होगा?
अस्पताल
राजपाल जी मुझे माइक,
अरे भाई ऐसे चीखम चिल्ली, ये
बता दो ना, एक यूनिवर्सिटी
राजपाल जी माइक डाउन ना कराना
शाउटिंग मैच है, ये
बता दो,
पड़ जाए।
शाउटिंग मैच है।
एक यूनिवर्सिटी बता दो, एक
राजपाल जी का माइक प्लीज थोड़ी देर के लिए डाउन
मैं अच्छा बता रहा हूं भाई,
विश्वविद्यालय बता दो, आप
करवा दें।
बता रहा हूं, सुनिए, अरे सुनिए भाई, अच्छा चीखिए, चिल्लाइए, कपड़े फाड़ लीजिए, कपड़े फाड़ लीजिए, कपड़े फाड़ लीजिए, कपड़े फाड़ लीजिए, बाल नोच लीजिए, क्या करेंगे आप?
एक सड़क बता दो जो भारत सरकार ने बनाई हो, एक सड़क बता दो भारत सरकार ने बनाई हो, बताओ ना। नहीं आप बताओ ना, अरे अस्पताल बता दो ना, अरे अस्पताल बता दो, विश्वविद्यालय बता दो जहाँ इलाज होता हो,
पागल हो जाएंगे क्या? अरे सुनिए भाई, सुनिए, जवाब सुनिए, अरे बता रहा हूं अस्पताल, अरे भाई सुने, ओफो,
अरे राजपाल,
बता दो ना, बताओ।
सुनेंगे नहीं जवाब, ये जवाब नहीं सुनेंगे। अब सुनिए, जवाब सुनिए। आपने पूछा अस्पताल के बारे में, एक एक करके धैर्यपूर्वक जवाब सुनिए।
हाँ।
उत्तर प्रदेश में सत्रह मेडिकल कॉलेज थे उत्तर प्रदेश में जब दो हजार सरकार अरे भाई सुनना, अजब स्थिति है भाई, सुनने को तैयार नहीं है।
अरे कहाँ इलाज हो? लखनऊ में बताओ ना जहाँ इलाज चल रहा हो। ये लखनऊ की ऑडियंस बैठी है ना।
अरे भाई लखनऊ ही
राजपाल जी,
अरे लखनऊ की, अरे तुमने बंबई बनवा दिया, कलकत्ता में बनवा दिया, श्रीलंका में बनवा दिया, इलाज कहाँ हो रहा ना बताओ ना।
उत्तर प्रदेश नहीं है, उत्तर प्रदेश सोनभद्र से लेकर के सहारनपुर तक, उत्तर प्रदेश सहारनपुर से सोनभद्र तक है, बलिया से लेकर के बांदा तक उत्तर प्रदेश है,
अरे तुम लखनऊ बताओ ना,
राजपाल जी मैं
गाजीपुर से लेकर गाजियाबाद तक उत्तर
लखनऊ में,
आखिरी, मैं आखिरी बार आपको कह रही
प्रदेश है।
लखनऊ बताओ ना
अरे भाई ये ये ये
हूँ, एक मिनट
जहाँ इलाज
ये
राजपाल जी,
होगा।
ऐसे ऐसा तरीका नहीं होता, ये
राजपाल जी मैं आखिरी बार
अरे
डिबेट नहीं होती है, ये
आपसे कह रही हूँ, आप
अरे आप पूछिए ना,
डिबेट नहीं होती है, ऐसे डिबेट नहीं होती है,
अपनी बात पर बोले,
नहीं आप पूछिए लखनऊ में
ऐसे ऐसे
आप आपके अपने समय
कहाँ अस्पताल हो,
ऐसे डिबेट नहीं होती है।
पर बोले, वरना मुझे ऑडियो डाउन करवा देना पड़ेगा।
आप बता दो ना जहाँ इलाज हो रहा हो।
ये
ऑडियो डाउन करवा दीजिए राजपाल जी का, अपनी बात पूरी करें और तभी इनको ऑडियो आप करिएगा जब इनसे सवाल पूछा जाए।
हाँ वो तो बंदी करा दोगी,
चलिए,
अरे भाई आपने सवाल पूछा, अरे भाई आपने सवाल पूछ लिया, सवाल पूछ लिया, सर्वाधिक इनको अवसर दीजिए।
ये तो लोकतंत्र बंद रहा है ना, ये तो अब तो चैनल की भी हैसियत नहीं है, चैनल की भी हैसियत नहीं है, वो विपक्ष की आवाज दिखाते।
ऐसे ही मैं जानता हूं चीखने चिल्लाएंगे, रोएंगे, गाएंगे, इनके पास कोई अवसर नहीं है। ये सवाल का जवाब सुनने की हिम्मत नहीं रखते हैं।
भारत की पार्लियामेंट में, भारत की पार्लियामेंट में जैसे निकाल दिया,
वैसे तो इनके सवाल का जवाब देने का कोई मतलब भी नहीं है, इनके सवालों के जवाब देने की हमें कोई आवश्यकता है नहीं, पहली बात। लेकिन फिर भी इन्होंने सवाल पूछे हैं, हम एक एक करके जवाब दे रहे हैं।
जवाब है ही नहीं, जवाब है ही नहीं।
उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जिलों में आज हर जिले का अपना मेडिकल कॉलेज बनाने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है।
अरे भाई लखनऊ बता दो जहां इलाज हो रहा हो, बताओ ना।
हर जिले में मेडिकल कॉलेज बनाया है, वरना केवल ये उत्तर प्रदेश को सैफई से नापते थे। सैफई में अस्पताल बना दिया तो मान लिया कि उत्तर प्रदेश में अस्पताल बन गया।
अरे बताओ ना, अरे कहीं नहीं भाई,
ये सैफई के अस्पताल से उत्तर प्रदेश का अस्पताल नहीं होता है। एक एक करके जवाब सुनिए।
लखनऊ में बता दो ना।
आपने स्वास्थ्य को लेकर पूछा है, मैं स्वास्थ्य को लेकर के बता रहा हूं।
अरे लखनऊ बता दो भाई, लखनऊ बताओ जहां इलाज हो रहा हो।
अरे सुनिए सुनिए, ध्यानपूर्वक सुनिए। आपने पूछा कि शिक्षा की व्यवस्था
अरे राजपाल जी
अरे तुम
बताइए, शिक्षा की
आप क्या कर रहे हैं? एक
बात यहाँ होगी तो
व्यवस्था बताइए।
मिनट राकेश जी, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
श्रीलंका करोगे, जापान करोगे।
राजपाल जी अब मैंने आपको चार मिनट दिए, मोनोलॉग दीजिए, रुक जाइएगा अखिलेश, मोनोलॉग दीजिए। चलिए मोनोलॉग, मोनोलॉग शुरू करिए।
हाँ मैं इनसे पूछ रहा हूं कि लखनऊ में एक अस्पताल बता दो जहां इलाज लखनऊ की नया, हाँ नया
नया बोलिए, नया नया, ये आपने पूछ लिया, नया। अगला सवाल, अगला सवाल पूछिए,
मैं पूछ रहा हूं, पुरानी पेंशन बहाल होगी कि नहीं होगी जो कर्मचारी हैं? हाँ बताओ, पुरानी पेंशन। दूसरी बात,
सवाल पूरा हो गया, आप
सारे सवाल।
इन्होंने इन्होंने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती आरक्षण जो घोटाला किया, 500 दिन से छात्र छात्राएं बैठे हैं।
एक साथ।
और इन्होंने 22 का जब चुनाव आया तो इन्होंने कहा कि हम जांच करवाते हैं और जांच में गलत पाया और उनका रिजल्ट निकाल दिया, कहा कि इतने लोग अड़सठ सौ लोगों की भर्ती होगी, लेकिन वो प्रमाण पत्र लिए आज तक घूम रहे, इन्होंने उनको नौकरी नहीं दी है। दूसरी बात, इन्होंने जिस तरीके से ये कह रहे हैं, नहीं ये कह रहे हैं कि प्रति व्यक्ति आय एक लाख बहत्तर हजार है प्रति व्यक्ति आय,
लंबा खर्रा लाए हैं।
ठीक
और एक तरफ इन्हीं के आंकड़े कह रहे हैं देश की तिहत्तर परसेंट संपत्ति एक परसेंट लोगों के पास है।
ठीक ठीक है। मैं इसमें अखिलेश जी, अखिलेश जी अगर आपके भी आरोप हैं तो आप जोड़ लीजिए, एक साथ BJP से सवाल पूछे जाएंगे।
वो एक परसेंट की, एक परसेंट की संपत्ति निकाल दो, आय निकाल दो, तो प्रति व्यक्ति आय बीस रुपए से भी कम आ जाएगी प्रतिदिन की
जी
ठीक है,
आम आदमी की।
कुछ कह रही हैं
ठीक है।
जी
अखिलेश प्रताप जी,
जी, क्या क्या पूछा आपने?
मैं ये कह रही हूं कि यदि आपके भी आरोप है तो आप लगा लीजिए, क्योंकि फिर जवाब अब एक साथ लिया जाएगा।
नहीं, हमसे जवाब पूछेंगे हम उसका जवाब देंगे।
नहीं नहीं, प्लीज प्लीज अखिलेश जी, आरोप ये है किसानों को लेकर, शिक्षा को लेकर, रोजगार को लेकर, ये समाजवादी पार्टी का आरोप है। ठीक है, चलिए राकेश जी,
अब एक एक करके मैं जवाब दे रहा हूं और उम्मीद करता हूं कि जिस तरह से धैर्यपूर्वक मैंने आपको सुना है, आप धैर्यपूर्वक सुनेंगे। आपने स्वास्थ्य को लेकर के सवाल उठाया, मैंने कहा कि उत्तर प्रदेश केवल सैफई नहीं है, केवल लखनऊ नहीं है, सहारनपुर से लेकर के सोनभद्र तक और गाजीपुर से लेकर के गाजियाबाद तक पूरा उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश के 75 जिलों में हमने मेडिकल कॉलेज देने का काम किया है। हर जिले का मेडिकल कॉलेज हो, क्यों लखनऊ तक दौड़कर आना पड़े किसी को बलिया से, किसी को गाजियाबाद से, क्यों लखनऊ तक दौड़कर आना पड़े? सबके लिए इलाज उसके द्वार पर पहुंचाने का काम हम करेंगे। यह भारतीय जनता पार्टी का कमिटमेंट है। आपने सवाल उठाया शिक्षा को लेकर के, आपने सवाल शिक्षा को लेकर के उठाया।
अखिलेश
यह सवाल पूछने के लिए भी जो चिट उठा रहे थे ना, यही मॉडल था आपका, यही नकल के आधार पर उत्तर प्रदेश में शिक्षा चलती थी। उत्तर प्रदेश को हमने नकल मुक्त करने का काम किया है। उत्तर प्रदेश की शिक्षा की वापस प्रतिष्ठा बहाली करने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। आपने सवाल पूछा सुरक्षा को लेकर के, उत्तर प्रदेश में वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट आज हुआ है। पहले वन डिस्ट्रिक्ट वन माफिया हुआ करता था। चले जाते इलाहाबाद में तो अतीक अहमद के खौफ से थर्राया करता था। चले जाएंगे बनारस की तरफ तो मुख्तार अंसारी के खौफ से थर्राता रहेगा। चले जाएंगे पश्चिम की तरफ तो मुकीम कला के गैंग से लोग डरा करते थे। अपहरण, रंगदारी, वसूली, डकैती, इस प्रकार से अपराध हुआ करते थे। उत्तर प्रदेश में माफियाओं पर सिकंजा कसने का काम उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने किया है। हमने काम किया है और इस काम के आधार पर हम कह रहे हैं, आज ही नीति आयोग की रिपोर्ट आई है, 25 करोड़ लोग इस देश में गरीबी रेखा से ऊपर हुए हैं।
ठीक है,
यह प्रधानमंत्री मोदी जी के गरीब कल्याण संकल्प का आज परिणाम है।
ये आंकड़े झूठे हैं, झूठे आंकड़े हैं, सच्चे आंकड़े
और ये बौखला क्यों रहे हैं? मैं बता रहा हूं,
राजपाल जी
मैं बता दूंगा अभी आपको।
दस करोड़वा गैस का कनेक्शन, दस करोड़वा गैस का कनेक्शन, उज्ज्वला गैस का कनेक्शन मीरा मांझी के घर पे प्रधानमंत्री जी जब चाय पीने गए ना, तो बौखलाहट का होना तो स्वाभाविक है।
ठीक है, ठीक है।
कब तक बहलाते रहेंगे आप जाति के नाम पर?
अब कांग्रेस पार्टी के पास मैं जा रही हूं।
ये पीडीए पीडीए करा करें। मीनाक्षी जी एक मिनट भाई, इन्होंने लंबे सवाल पूछे हैं, सवाल छोटे होते हैं, जवाब बड़े होते हैं, फिर भी मैं कम समय ले रहा हूं।
अरे अरे झूठ का झूठ बंद नहीं होगा, आप झूठ ही बोले रहोगे।
मैं, मैं जवाब एक, ये इन्होंने कहा पीडीए पीडीए पीडीए, अरे इस पीडीए का फुल फॉर्म जान लीजिए, देश जान ले। ये पीडीए का मतलब परिवार डेवलपमेंट अथॉरिटी, और परिवार में भी कौन सा परिवार में भी सुन लीजिए, पीडीए का मतलब परिवार में डिंपल और अखिलेश,
और, और ये बिना परिवार वाली
ठीक है,
यहाँ शिवपाल के लिए भी जगह
सरकार परिवार
ठीक है, ठीक है राकेश जी,
नहीं है, रामगोपाल जी के लिए भी जगह नहीं है।
का दुख दर्द नहीं समझ सकती।
राकेश जी, राजपाल जी, आपने सवाल
परिवार में डिंपल और अखिलेश, यही इनका
आप
पूछे।
पीडीए है। इस पीडीए की पोल
नहीं
ठीक है,
खुल रही है।
नहीं,
ठीक है
ये जितना जाति मजहब के समीकरण
राजनाथ सिंह का बेटा
अखिलेश जी, अब
साधेंगे जनता
क्या है?
मुझे कांग्रेस पार्टी के
राजनाथ सिंह का बेटा
स्वीकार करने वाली नहीं है, जनता
मुझे
राजनाथ सिंह का नहीं है क्या?
स्वीकार करने
कांग्रेस पार्टी का
ये बताओ,
वाली नहीं है।
वर्जन चाहिए, मुझे कांग्रेस पार्टी का वर्जन चाहिए।
एक बताओ, राजनाथ सिंह पूर्व मुख्यमंत्री है, उनका बेटा क्या नहीं है?
राजपाल जी, राजपाल जी, सीट शेयरिंग कम से कम यहाँ तो बराबर हो जाने दीजिए। अखिलेश प्रताप जी, अब जरा ये बताएं कि 2024 के चुनाव को लेकर रणनीति बड़ी जबरदस्त तैयार हो रही है।
ये BJP का झूठ कब तक सुनेंगे?
BJP की लाइन क्लियर है, ये समझ में आ रहा है उन्हें जिनके साथ जो सीट शेयरिंग का फॉर्मूला निकालना था कमोबेश वो दिखाई दे रहा है। लोग ये पूछ रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी और समाजवादी पार्टी में क्या सीट शेयरिंग को लेकर बातचीत हुई है और क्या बीएसपी भी आपके साथ आ रही है या नहीं?
अच्छा देखिए, आपने अभी कहा कि BJP का जिसके साथ आना है उसकी सीट शेयरिंग कमोबेश दिखाई दे रहा है। पब्लिक में तो नहीं कुछ आया कि उन अड़तीस दलों की बैठक हो चुकी, आपको बताया होगा, क्योंकि तभी आप कह रही हैं। इनका भी एक गठबंधन है जिसमें अड़तीस दल हैं और हम लोगों की तो बैठकों की खुलेआम हो रही हैं, चर्चाएं हो रही हैं, और आपने BJP को बता दिया कि उनकी सीट शेयरिंग दिख रही है, तो हमें या पब्लिक को तो नहीं दिख रही है, आपको दिखी होगी तो हम उसे स्वीकारते भी हैं। हम लोग मिलकर, हाँ नहीं, आपने चूंकि कहा, चूंकि आपने कहा कि BJP की सीट शेयरिंग तो दिख रही है, हाँ है, क्लियरिटी है वो, क्योंकि लग रहा है अड़तीस अड़तीस दलों की बैठक हो चुकी होगी।
ठीक है, तो तो राकेश जी बताएंगे, लेकिन आपकी पार्टी की सीट, सीट शेयरिंग को लेकर क्या है? एक क्लैरिटी लेकिन अखिलेश जी दिखाई दे रही है, वहां एक क्लैरिटी दिखाई दे रही है। यहाँ पर बीएसपी को ऐसा लग रहा है कि बातचीत करने की कोशिश हो रही है। akhilesh yadav बीएसपी को लेकर बयान देते हैं कि मायावती लगता है किसी के दबाव में है।
जी जी
अलग अलग राउंड पर मीटिंग होती है। akhilesh yadav कभी कांग्रेस पार्टी के सीनियर लीडर्स के लिए ऐसा ऐसा वक्तव्य दे देते हैं जिसे लेकर हैरानी होती है।
जी जी देखिए, अभी एक भी BJP की बैठक नहीं हुई एनडीए की और आपको क्लियरिटी दिखने लगी है, तो अब उसके ऊपर तो मैं कुछ नहीं कहूंगा। हमारे यहाँ लोकतंत्र है और हर दल अपने एक विचारधारा को लेके है, एक देश के हित के नाते हम सब लोग एक साथ हो रहे हैं, तो सबको कुछ न कुछ अपना स्पेस छोड़ना है। तो हमारे यहाँ लोकतंत्र है, तानाशाही नहीं है कि जो साहब ने कह दिया सबको सुनना है, सबको जो सर झुका के खामोशी से रहना है, कैमरे के फ्रेम में भी दूसरे को नहीं आने देना है। ये देश आज महंगाई से करा रहा है, बेरोजगारी से करा रहा है, संसद से लेके सरहद तक असुरक्षित है, और इस पे सरकार से बयान मांगा जाए तो 146 सांसदों को सस्पेंड कर दिया जाता है। कोई भी आवाज उठाए यदि सरकार से असहमत है, मत भिन्न है, विरुद्ध है, चाहे वो पत्रकार हो, चाहे साहित्यकार हो, चाहे कवि हो, लेखक हो, नौजवान हो, महिला हो, किसान हो, उनको तुरंत राष्ट्रद्रोही, विद्रोही, नक्सल, आतंकी सबसे करा तगमा दे दिया जाता है। भ्रष्टाचार से करा रहा है। आरएसएस बनी 1925 में, उसके बाद आज हिंदू महासभा आया, फिर जनसंघ आया, फिर BJP आई। लेकिन इन भाजपाइयों को 89 में राम याद आया, पालनपुर में, हिमाचल में, जब सारा कुछ हो रहा था। उसके पहले राम इनको नहीं कभी याद आते थे। और उसके बाद राम याद आए जब ताला खुल चुका था, सब चीज आगे बढ़ चुकी थी, काम हुआ। तो ये इनके राम राजनीतिक राम है। इनकी सीएजी बता रही है कि ram mandir घोटाले में इन लोगों ने बड़ा भारी भारी घोटाला किया। इन्हीं की सीएजी ने बताया, उस अधिकारी को हालांकि हटा दिया गया, इन्हीं की सीएजी ने बताया है कि जो आयुष योजना है, 10 लाख लोगों ने ये दो ही मोबाइल नंबर से 10 लाख लोगों ने 5 लाख रुपए विड्रॉ कर लिए हैं। लेकिन कुछ नहीं, कितने लाख करोड़ हुए? 5 लाख पर व्यक्ति के हिसाब से 10 लाख का 18 करोड़ जो सड़क की रेट था वो 250 करोड़ में पेमेंट हुआ। तो भ्रष्टाचार की तो इन्होंने इतने भयंकर कीर्तिमान स्थापित कर रखे हैं कि उसको शिष्टाचार बना के रखा है। रही उत्तर प्रदेश की बात, तो सिर्फ आप अभी एनसीआरबी के डाटा जारी हुए हैं, एक आध जगह यूपी दूसरे पे है।
हम्म,
जितने क्राइम के रेट के हैं मानक, सब में यूपी नंबर 1 है। यूपी नंबर 1, टोटल क्राइम में नंबर 1, जो हीनियस क्राइम में नंबर 1, हत्या में नंबर 1, 304 में नंबर 1, अपहरण में नंबर 1, पास्को एक्ट में नंबर 1, महिला अपराध में नंबर 1, जितने भी क्राइम है उसको सुशोभित कर रहे हैं, नंबर 1 स्थान बनाए हुए हैं।
ठीक है, इस पर हम जवाब ले लेते हैं।
अभी जो 2022 का आया तो जनता देख रही है।
जितने नेगेटिव, जितने नेगेटिव पर्सपेक्टिव हो सकते थे,
हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी, एक दस सेकंड और, दस सेकंड और बड़ी बात कहने जा रहा हूं। हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी 3 साल इस बात पे गुजार दिए कि 2000 जब हमारे देश का आजादी का 75वां अमृत काल बनेगा तो हमारी इच्छा है कि हर घर, हर व्यक्ति के पास एक पक्का घर होगा, उसमें एक नल होगा, उसमें एक बिजली होगी, एलईडी लाइट होगी, हम बुलेट ट्रेन से चलते रहेंगे, किसानों की आय दुगुनी होगी, हर व्यक्ति के पास रोजगार होगा। ये बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जेटली जी नीति आयोग ने बनाया था। मोदी जी के तमाम वीडियो आपके पास भी हैं।
अब अब जवाब ले लेते हैं।
कुछ भी नहीं हुआ, सिर्फ रोजाना नए शगुफे देना, भरमाना।
शिगुफे, ठीक है सर, मेरे ख्याल आपकी बात आ गई।
लोग समझ चुके हैं, 10 साल बहुत होते हैं।
राकेश जी, आपकी पार्टी केवल शिगुफे छोड़ती है।
देखिए, आपने इनसे सवाल जो सबसे पहले पूछा था कि गठबंधन में सीट शेयरिंग कैसे होगी, इन्होंने कहा कि एनडीए की सीट शेयरिंग कैसे होगी, पहले ये बता दें। भारतीय जनता पार्टी के किसी भी अलायंस पार्टनर ने कहीं पर सीट को लेकर के कोई सवाल नहीं उठाया है, लेकिन मध्य प्रदेश की विधानसभा के चुनाव में ये अखिलेश जी की पार्टी इन अखिलेश जी की पार्टी को रात भर बिठाए रखा था। वो अखिलेश जी बता रहे थे कि रात को 1 बजे तक बिठाए रखा, कहा था 6 सीटें देंगे, दिया एक भी नहीं। सच ये है कि आप आपस में लड़ रहे हैं। पंजाब में आप आम आदमी पार्टी के साथ, दिल्ली में आम आदमी पार्टी के साथ लड़ रहे हैं, पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी के साथ लड़ रहे हैं। आपका अब तक शरद पवार के साथ कोई फॉर्मूला ड्रॉ नहीं हो पाया, उद्धव ठाकरे के साथ कोई फॉर्मूला ड्रॉ नहीं हो पाया। बिहार में आपको जेडीयू आरजेडी कितनी सीटें देने वाली है, इसकी स्थिति क्लियर नहीं हो रही है।
आपके भीतर अंतर्द्वंद है और पार्टी के भीतर अंतर्द्वंद है। मैं आज निर्मल खत्री जी के भी पोस्ट देख रहा था, क्या किस तरह से तंज किया है उन्होंने। पार्टी का प्रादेशिक नेतृत्व तो कह रहा है अयोध्या दर्शन करने जाएंगे, सरयू में डुबकी लगाएंगे। केंद्रीय नेतृत्व तो कह रहा है ना ना बिल्कुल दर्शन करने नहीं जाएंगे। पार्टी के भीतर अंतर्विरोध है, आप दल कहां बना पाएंगे? जैसे ही न्याय यात्रा प्रारंभ की वैसे ही तुरंत मिलिंद देवड़ा जी ने पार्टी छोड़ दी। अपनी पार्टी को जोड़ने की यात्रा करिए। इसलिए मैं कह रहा हूं, सवाल इसलिए सीट शेयरिंग को लेकर के indi alliance में है। भारतीय जनता पार्टी में नीति एक है, नेता एक है और नीयत बिल्कुल साफ है, इसलिए कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है। भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में, और मैं इस बात को पूरे दावे के साथ कह रहा हूं कि विपक्ष की जल गई एकता की रस्सी, यूपी में भाजपा जीतेगी 80 में 80। और ये जब कह रहा हूं तो उसका कारण है, उसका कारण है। देखिए 2014 के चुनाव में समाजवादी पार्टी 5 सीटें जीतकर आई थी मारुति कार में बैठने लायक। 2019 के चुनाव में 3 सीटें हो गई रिक्शा पर बैठने लायक, और 2024 में साइकिल के करियर पर कोई बैठने लायक बचेगा कि नहीं बचेगा ये समझना मुश्किल होगा। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की आज ये हालत हो गई है।
ठीक,
और अरे अब नंबर वन, नंबर वन कई सारा गिना रहे थे akhilesh pratap singh देंगे, यूपी में नंबर वन, यूपी में नंबर वन। मुझे याद आ गया, यूपी में केवल एक ही नंबर वन ही है, केवल सोनिया जी अकेली सांसद हैं, एक ही सांसद बची है, उस रायबरेली से अकेले। और विश्वास रखिए इस बार वो नंबर वन भी चला जाएगा, हम बिल्कुल जीरो करने का काम करेंगे। उत्तर प्रदेश में रायबरेली में भी कमल का फूल खिलाने का काम करेंगे। और ये मोदी जी के प्रति लोगों का विश्वास है कि मोदी है तो मुमकिन है।
ठीक है। आ, समाजवादी पार्टी को लेकर ये कह रहे हैं कि अभी भी आप दुविधा में हैं।
कोई दुविधा में नहीं है, न जनता दुविधा में है। इनकी दुविधा तो दूर कर दी थी 22 में ही इनके कलेक्टर और कप्तानों ने बेईमानी से इनकी सरकार बनाई है, जनता ने इनकी सरकार नहीं बनाई है। हाँ, दूसरी बात, दूसरी बात सुनते जाइए, सुनते जाइए। और ये कह रहे थे कि हर जिले में मैंने अस्पताल बनवा दिए, हर जिले में अस्पताल बनवा दिए। तो यहाँ के स्वास्थ्य मंत्री श्री ब्रजेश पाठक जी, मुख्यमंत्री जी अपने दल के सांसद का बेड नहीं उपलब्ध करा पाए, पीजीआई में तड़प तड़प के उनका बेटा मर गया। किस अस्पताल की बात करते हो? और आप कह रहे गुंडाराज, BJP IT cell के लोगों ने बच्चियों को स्कूल जाना दूभर कर दिया है, बीएचयू में नंगा करके नचाने का काम किया। आपने कि-, कितना बुलडोजर चला दिया उनके घरों पे। इनके, इनके गृह मंत्री, इनके गृह मंत्री रहे चिन्मयानंद जी, नाम नहीं लेना चाहिए जब आप बोली रहे, चिन्मयानंद जी का वीडियो देश के जिसके पास मोबाइल होगा सबने वीडियो देख लिया। देखा कि नहीं देखा? बताओ कितने लोगों ने देखा? क्या कार्रवाई हुई, क्या कार्रवाई हुई? और लखीमपुर में किसानों पे इनके गृह मंत्री के, राज्य मंत्री के बेटे ने किसानों को कुचल दिया, क्या कार्रवाई हुई बताओ ना? क्या गुंडे, बदमाश, अपराधी, डकैत, बलात्कारी सब BJP में चले जाएं, वॉशिंग मशीन है धुल के साफ करके निकाल देंगे। अरे भाई, इतनी अच्छी वॉशिंग मशीन आपके पास है तो ये जेलें खत्म कर दो, जेल से भी अपराधी निकाल के अपनी पार्टी में ज्वाइन करा लो। क्यों जेल कोर्ट कचहरी का काम करवा रहे हो? जजों की भी छुट्टी कर दो। ये देखिए, बातें करने से नहीं होगा। आप करें अस्पताल बन गया तो यहाँ चले जाइए और या आपका कैमरा लेके चलिए हमारे सामने। पीजीआई, केजीएमयू, लोग कितने लोग बेड के लिए वापस लौट के जाते हैं तड़प तड़प के। प्राइवेट अस्पतालों में डकैती के अड्डे बन चुके हैं। कोई प्राइवेट आज गरीब आदमी इलाज करा सकता? एक बार इलाज कराता है, खेत बिक जाता है खेत, और उसके बाद जिंदगी भर कहेंगे किसान सम्मान निधि दे दिए, पांच सौ रुपए देके किसानों को लगता खरीद लिया। अरे खाद बीज जो चार दस किलो यूरिया तुमने चुरा ली है वो वापस करो, खाद बीज सस्ता करो, इंस्ट्रूमेंट सस्ता करो। किसान की जीएसटी, जीएसटी नहीं, जीएसटी, जीएसटी लगा रखी है, जीएसटी।
राकेश जी, आपकी पार्टी पर जो सबसे बड़ा आरोप है वो बुलडोजर को लेकर लगता है कि आपका आपका बुलडोजर जो है वो जाति देखकर और धर्म देखकर चलता है, अपराध को देखकर नहीं चलता।
एक लाख भी कमाने वाला व्यक्ति लखनऊ में दो बच्चों को पढ़ा नहीं सकता।
जो आपके अपने हैं वो बच जाते हैं, जो आपके पराये हैं उनके घर पर तुरंत बुलडोजर चलाते हैं।
ये
देखिए, एक एक करके राजपाल जी ने तीन चार घटनाओं का उल्लेख किया। मैं पूरी ज़िम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, देश का पहला उदाहरण है जहाँ गृह राज्य मंत्री के बेटे की गिरफ्तारी हुई है। याद करिए कि गायत्री प्रसाद प्रजापति उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री थे और कैसे रेप पीड़िता आरोप लगाने के बाद एफआईआर के लिए दर दर की ठोकरें खाती रही। सुप्रीम कोर्ट को निर्देश देना पड़ा, तब एफआईआर दर्ज हुई। लेकिन akhilesh yadav प्रचार करते रहे गायत्री प्रजापति का। वो गायत्री प्रजापति जो बीपीएल कार्ड होल्डर था, जिसके मुंबई में फ्लैट ईडी ने जब्त करने का काम किया है। यह समाजवादी पार्टी के विकास का मॉडल था जहाँ रेपिस्टों को पूरा भरपूर सम्मान दिया करते थे। मुजफ्फरनगर दंगे में हजारों लोगों को बेघर कर देने वाले, सैकड़ों लोगों की हत्याएँ कर देने वाले, हर जिले में माफियाओं का पैरेलल साम्राज्य कराने वाले आज कानून व्यवस्था पर हमसे सवाल पूछ रहे हैं। क्या गृह राज्य मंत्री का बेटा जेल नहीं गया?
अरे बीएचयू पे बता दो ना, बीएचयू पे बताओ बच्चियों के साथ में क्या हुआ, हाथरस में क्या हुआ, उन्नाव में क्या हुआ, बताओ ना।
क्या स्वामी चिन्मयानंद जेल नहीं गए? क्या बीएचयू के बीएचयू में जिनको आप कहते हैं, अरे सुनिए, अब सवाल पूछते हैं तो जवाब नहीं सुनते हैं। दुर्भाग्यपूर्ण यही है ना, सवाल पूछते हैं तो जवाब सुना करिए। क्या बीएचयू कांड के लोग जेल नहीं गए? क्या भारतीय जनता पार्टी से कोई जुड़ा होगा तो वो जेल जाने से बच सकता है क्या? पूरी ज़िम्मेदारी से कह रहा हूँ, वो भाजपा से जुड़ा हो, सपा से जुड़ा हो, कांग्रेस से जुड़ा हो, किसी से जुड़ा हो, अपराध किया है तो जेल की सलाखों के पीछे जाना ही पड़ेगा।
कितने दिन बाद जेल गए?
यह सरकार की हमारी इच्छा शक्ति है जो किसी में भेद करने का काम नहीं करती है। इन्होंने कहा कि इलाज करने के लिए खेत बिक जाते हैं। यह आपके समय में होता था साहब। आज
ठीक
अरे बता दो ना।
पांच लाख रुपए का आयुष्मान कार्ड हमने देने का काम किया है।
ठीक है
पांच लाख रुपए में अब ना किसी के गहने बिकेंगे, ना किसी के आज खेत बिकेंगे। ये मोदी की गारंटी है कि आपके घर पर आयुष्मान कार्ड पहुंचेगा और आयुष्मान कार्ड
ठीक है।
एक, एक मिनट,
से आपका सरकार भी इलाज करेगी।
अखिलेश प्रताप जी, अखिलेश प्रताप जी, अरे ये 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 डिबेट या तो BJP कांग्रेस की हो जाती है, BJP और सपा की हो जाती है।
एक मिनट, एक मिनट, एक, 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 एक मिनट, एक, एक मिनट, एक, एक मिनट, इन्होंने कर दिया है।
नहीं नहीं, राजपाल जी, अखिलेश प्रताप जी भी हमारे साथ मंच पर हैं, क्योंकि rahul gandhi इस वक्त न्याय यात्रा निकाल रहे हैं, उससे पहले उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा निकाली।
जी।
तो न्याय यात्रा, न्याय के अगर हम सबसे बड़े प्रतिमान के तौर पर देखते हैं तो वो तो राम है। तो इस न्याय यात्रा की एक कड़ी अयोध्या क्यों नहीं है?
देखिए, आप बार बार राम जी की बात कर रही हैं, हम लोग राजनीतिक दल हैं।
नहीं करें क्या?
BJP के लिए राम, मैंने कहा राजनीतिक वस्तु है, पूरे हिंदुस्तान और सनातनियों के लिए, आपके लिए भी होगा। राम आराध्य हैं और अपने निजी आस्था के विषय हैं। सरकार चुनी जाती है देश के राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक एजेंडों पे और उसी की उम्मीद की जाती है सरकार से। ये भी एक लंबी लड़ाई थी, उस लड़ाई में कहीं BJP नहीं थी। पालनपुर के अधिवेशन में स्पष्ट शब्दों में जब इन्होंने 89 में अपना प्रस्ताव चार लाइन का पास किया था तो उसमें लिखा था कि हम न्यायालय के किसी आदेश का पालन नहीं करेंगे, इस पे जो आदेश आएगा उसके अनुसार नहीं मंदिर मानेंगे। खैर, हम उसमें नहीं जाना चाहते। राम का नाम लेते हो आप, राम क्या है? आदर्श है, मर्यादा पुरुषोत्तम है। राम के नाम के पहले मर्यादा पुरुषोत्तम लिखा है, तो आप क्या उनकी किसी मर्यादा का अनुसरण करते हैं? किसी भी मर्यादा का? क्योंकि आपको सिर्फ उनका नाम भुनाना है। आपके, आप डूबते हुए तिनके हैं, अब भगवान राम याद आ रहे हैं कि मुझे बचा लो, क्योंकि दस साल आपने खूब इस देश का दोहन किया है और मित्रों के लिए पूरी संपदा समर्पित कर दी, और जब अंत काल आया तो राम जी याद आ रहे हैं। ठीक है, राम जी याद आएंगे, लेकिन वहीं बुला के अब आपको सेवा देंगे अपनी, यहां पे आशीर्वाद नहीं देंगे, वो अपने साथ बेहतर रख लेंगे गोकुल में। लेकिन आप ये सोचें कि अब दस साल बाद भी आपने कुछ किया नहीं और भगवान राम के भरोसे आप पार हो जाएंगे, तो वो मर्यादा पुरुषोत्तम है, वो मर्यादा का निर्वहन करेंगे। आपके गुण दोष और कर्मों के अनुसार आपको इसी चुनाव में चौबीस में फल भोगना पड़ेगा। और जो थैला था ना, जो कहते थे साहब कि मुझे क्या, मैं तो फकीर थैला उठा के चल लूंगा, अब वो थैला लेके जाने की बारी आ गई। ये बात अलग है कि उस थैले की भी तलाशी जाते वक्त जनता लेगी।
अब देखिए इन्होंने,
पूरी संपदा, पूरी सरकार सरेंडर बहादुर दो लोगों के लिए।
मैं आ रही हूं
अभी बहुत अपनी पार्टी की यूनिटी की बात की, हम यूपी से शुरू करते हैं। एक सीएम है, दो डिप्टी सीएम है। उन दोनों डिप्टी सीएम और सीएम में क्या व्यवहार है, छुपा नहीं है। हमारे गृह, केंद्रीय गृह मंत्री और प्रदेश के मुखिया में क्या व्यवहार है, छुपा नहीं। इसके पहले विधानसभा में सारे विधायक रात भर मुख्यमंत्री के खिलाफ विधानसभा में धरने पे बैठे थे, क्या पता है। तमाम इन लोगों के भ्रष्टाचार के आरोप एक दूसरे को पत्र लिखते हैं, एक दूसरे की जांच के आदेश देते हैं। मुख्यमंत्री जी ने स्वयं अपने पिछले रिजीम में सड़कों में बहुत लंबा घोटाले को लेकर के जांच के आदेश दिए थे, खुद बताया था कि पांच हजार करोड़ के टेंडर घोटाले हैं। घोटालों की तो फेहरिस्त इतनी लंबी है, किसी दिन रखिए तो मैं आपको पांच घंटे घोटाले गिना दूं, BJP के विद प्रूफ गिना सकता हूं।
अखिलेश जी, लेकिन जब आपने मित्रों की बात की, अखिलेश जी, लेकिन जब आपने मित्रों की बात की तो वो मित्र कौन-कौन है ये तो बताइए।
तो मित्र जग जाहिर हैं, जग ज़ाहिर है मित्र, जिनके लिए पूरी संपदा समर्पित की जा रही है, सरकार सरेंडर है जिसके लिए, उनका नाम है मोडानी जी। कुछ भी सारा नियम कानून बदल के सब कुछ उनके लिए। ये ये आप सबके प्रधानमंत्री हैं, लेकिन दस सालों में आपने दिखा दिया कि मैं सिर्फ़ एक व्यक्ति का प्रधानमंत्री हूँ, मैं सबका नहीं हूँ। यही तो जनता देख रही है।
ठीक है,
आप महँगाई पे आपने कहा था अब मैं कुछ जनता से पूछूँ, मित्रों आपको पंद्रह लाख मिले ना, काला धन आ गया ना, गंगा मैया साफ़ हो गई ना, काशी क्योटो बन गया ना, सौ स्मार्ट सिटी बन गया ना, डॉलर धरातल पे आ गया ना, दो करोड़ नौकरियाँ मिल गई ना, तमाम लंबी फेहरिस्त है।
अब इस पर मैं राकेश जी का जवाब ले लूं। ठीक ठीक है अखिलेश जी, क्योंकि जब आपने मोडानी बोला, अखिलेश जी चूंकि जब आपने मोडानी बोला तो एक खबर स्क्रॉल करते करते मेरे नजर के सामने आ गई।
इसका इस इनका उच्चारण भी कोई भाजपा ही नहीं करता आज के तारीख में।
अडानी ग्रुप और तेलंगाना सरकार में करार हुआ है, 12,400 करोड़ का करार हुआ है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में ये समझौता हुआ है। तो अब मैं क्या बोलूं, अब इसकी राजनीति, राजनीति कितनी है, इसमें राजनीति कितनी है या व्यापार कितना है वो मुझे नहीं पता।
जी मैं मैं आप चूँकि आपने जी मैं इसका जवाब दे दूँ, जब जवाब दे दूँ, किसी भी व्यापारी के खिलाफ हम कांग्रेसी लोग नहीं हैं, लेकिन किसी एक व्यापारी के लिए आप सारे नियमों को बदल के सिर्फ़ उसको लाभ पहुँचा दें, बात दरअसल में ये है। आप करो व्यापार, हम स्वागत करते हैं, आप व्यापार करिए, कारोबार करिए, हम स्वागत करते हैं।
लेकिन अगर वो व्यापारी, सर, सर अगर वो व्यापारी आपको टेंटेड लग रहा है, सर अगर वो व्यापारी आपको टेंटेड लग रहा है तो उस व्यापारी के साथ आप अपनी सरकार में गठबंधन कैसे कर सकते हैं, व्यापार कैसे कर सकते हैं?
टेंटेड वो व्यापारी नहीं है, वो सरकार सरेंडर बहादुर है, वो सरकार सरेंडर सरकार है।
बहुत सारे सवाल उठाए।
आप व्यापारियों को प्रोत्साहन सिर्फ़ एक को क्यों कर रहे हो? मनमोहन सिंह जी, नरसिम्हा राव जी लिबरलाइजेशन लाए, हज़ार व्यापारी अरबपति हुए इस देश में।
ठीक है, यानी कि अगर, अगर अडानी राजस्थान में अशोक गहलोत सरकार के दौरान अगर व्यापार करे तो वो ठीक है, तेलंगाना सरकार में मौजूदा व्यापार करे वो ठीक है, लेकिन मोदी सरकार अगर उनके साथ व्यापार करती है तो मामला गड़बड़ है, दाल में कुछ काला है।
आप हज़ार व्यापारी की मदद करो ना। क्या उनके लिए कोई कानून में परिवर्तन किया? ये आप
राकेश त्रिपाठी जी,
ये ये एक देखिए, ये आप फिर
दो दो बात
दाल में काला है।
कुतर्क कर रही हैं, आपको बुरा लगे।
अब अब
एक मिनट, एक मिनट, ये आप नहीं नहीं, आप जवाब तो सुनेंगे नहीं, क्योंकि मन की बात
नहीं नहीं अखिलेश जी, अब मैं सवाल का जवाब लूंगी। जब मैंने आपसे पूछा अगर अडानी टेंटेड है तो फिर तेलंगाना सरकार जब तक अडानी पर जांच नहीं कर लेती, जब तक जेपीसी अडानी पर जांच नहीं कर लेती, तब तक, तब तक आप उसके साथ व्यापार कैसे कर सकते हैं?
मैंने कहा कि राजधानी देखिए देखिए, मैंने आपसे पहले कहा कि जब आपके पास तर्क नहीं तो कुतर्क से आप बात करेंगे।
ठीक है राकेश जी, बहुत छोटे से में जवाब और इसके बाद
अब
आप किसी व्यापारी के लिए सारे कानून क्यों
हम कार्यक्रम का समापन करेंगे।
सुनिए,
बदलती हैं?
ठीक है, ठीक है,
नहीं नहीं बिल्कुल आप सुन लीजिए, आपने जवाब
बात यह कि
जवाब,
देखिए अखिलेश जी, अखिलेश जी अब जवाब सुनिए।
कानून क्यों बदला जा रहा है एक को लाभ
जवाब।
आपने नहीं, आपने सवाल पूछा, अरे
पहुँचाने के लिए। सारे एयरपोर्ट उन्हीं का होगा, सारा पोर्ट उन्हीं का होगा, सारा खजाने उसी का होगी,
ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का अब मैं, अब मैं, अब मैं
अरे मैं अब जवाब
सारा सारा स्टील का उन्हीं का होगा।
सुप्रीम, मैं इस बार सुप्रीम कोर्ट का सुप्रीम कोर्ट का ऑब्जर्वेशन मैं नहीं पढ़ना चाहती क्योंकि ये आप सभी को पता है कि अडानी पर सुप्रीम कोर्ट का ऑब्जर्वेशन क्या है।
नहीं नहीं, बहुत अच्छा है। जी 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 क्या
देखिए सवाल, अब
चलिए अब
ऑब्जर्वेशन है?
अखिलेश जी ने अब सुनिए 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 अखिलेश जी, आपने सवाल पूछा है, अब मैं सवाल का जवाब देता हूं।
फैसला आ गया, क्या ऑब्जर्वेशन क्या है?
आपने कहा कि मोदी जी के मित्र हैं, अडानी को हालांकि काम आप ही दे रहे हैं, मैं दूसरा जवाब देता हूं। मित्र क्या होता है? भोपाल गैस त्रासदी में हजारों लोगों की मौत होती है और मौत के लिए जिम्मेदार वॉरेन एंडरसन को हवाई जहाज में बैठा करके भगाना, यह मित्रता होती है। यह मित्रता होती है कि कैसे बोफोर्स के तोप के घोटाले में क्वात्रोची के साथ कैसे लेन देन होता है बोफोर्स तोप घोटाले में, यह मित्रता होती है। विदेशी तमाम उद्योगपतियों के साथ आपने मित्रता और मित्रता के नीचे क्या किया है यह देश जानता है और इसीलिए कांग्रेस को भ्रष्टाचार का पर्याय मानता है। देश के उद्योगपतियों से आपको चिढ़न है, आप जानते हैं, आप चाहते हैं कि विदेशी मित्रों के साथ लेन देन का व्यवहार होना चाहिए, भारत का कोई उद्योगपति नहीं बढ़ना चाहिए। लेकिन आपने प्रभु राम को लेकर के भी सवाल किए, आपने कहा कि प्रभु राम निजी आस्था का विषय है। अगर प्रभु राम को अपने निजी आस्था में शामिल किया होता या आपके पड़ोसी indi alliance वाले, तो शायद मुलायम सिंह यादव जी से पार्टी छीनी नहीं होती, क्योंकि राजा दशरथ के कहने पर तो चौदह वर्ष का वनवास प्रभु राम चले गए थे। उन्होंने सवाल नहीं किया था पिता से, चौदह वर्ष का वनवास पिता ने मांगा और वो वनवास पर चल दिए पत्नी और भाई को लेकर के।
आडवाणी जी को कहां भेज दिया?
लेकिन मुलायम सिंह यादव जी से पार्टी की सत्ता छीन लेने का काम किया था।
आडवाणी जी को बताओ ना, आडवाणी जी को कहां भेज दिया आपने?
अगर प्रभु राम की मर्यादा से सीखा होता तो समाजवादी पार्टी की यह दशा नहीं होती।
और अरे आपने तो राम राम जपना पराया माल अपना, ये करना सीखा है।
इसलिए हम कह रहे हैं कि अयोध्या में प्रभु राम के मंदिर से उस रामराज्य की स्थापना होगी, उन आदर्शों की स्थापना होगी और लोग सीखेंगे कि हमारे राम आए हैं और हम प्रभु राम के आदर्शों को अपने जीवन में उतारने का काम करेंगे।
आप आपसे बड़ा भ्रष्टाचारी दुराचारी हो नहीं सकता। आपसे बड़ा भ्रष्टाचारी दुराचारी, सबसे ज्यादा BJP के फंड है।
मैं जानता हूं बौखलाएंगे, ये बौखलाएंगे, राम भक्तों पर हत्या
आप गूगल करके देखो, गूगल करके
हमारे पास आज
हत्या कराने वाले,
देखो,
इस चर्चा के लिए
गोली चलवाने
BJP के पास
इतना ही समय था।
वाले लोग ये बौखलाएंगे।
पैसा कहां से आया, पार्टी फंड में कहां से पैसा आया?
अखिलेश प्रताप जी, राजपाल जी, rakesh tripathi जी, आप तीनों का बहुत बहुत धन्यवाद।
नहीं, पार्टी में फंड में कहां से पैसा आया?
अब राम जी 2024 में करेंगे किसका बेड़ा पार, ये तो भविष्य में ही आपको भी पता चलेगा और हम भी यहीं पर हैं, आप भी यहीं पर हैं।
ये इनके इनके दोस्त पैसा लेके भाग गए विदेशों में। अरे 24 में हटाएंगे, 22 में घटाया है और 24 में अखिलेश जी करेंगे इनका सफाया।
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस मंच पर जुड़ने के लिए।